आज हम लिखेंगे complaint letter. Write a letter of complaint to the district magistrate of your district regarding the corrupt practices used in certain government offices and the ways adopted to harass the public. तो आज हम पत्र लिख रहे हैं जो कि शिकायती पत्र है और किसके करप्शन के सं, आ, के संबंध में है, भ्रष्टाचार जो कि ऑफिस में होता है। तो किस प्रकार से लिखेंगे? सबसे पहले लेटर को लिखने सम, लिखते समय हम रिसीवर सेंडर्स एड्रेस डालते हैं। पत्र लिखना लिखा किसने है, तो जैसे हाउस नंबर जो भी है और जहाँ का पता है, जैसे जशोदा कन्नौज और यूपी। फिर आप देख रहे हैं कि इसमें एक लाइन आपकी खिंची हुई है, इसका मीन्स है आपको एक लाइन छोड़ देना है। फिर डेट डालना है, डेट डालने के बाद फिर एक लाइन छोड़ देना है। फिर पत्र किसको लिखा जा रहा है, तो जिसके लिए टू के बाद में जो एड्रेस आ रहा है पत्र उसके नाम ही लिखना है। तो यहाँ पे लिखा है टू the district magistrate, तो टू नहीं लिखना है यहाँ पे, और the district magistrate और जनपद कौन सा है, तो कन्नौज, तो कन्नौज नीचे लिखेंगे उसके। फिर आप देख रहे हैं एक लाइन फिर छूटी हुई है, तो उस लाइन के को छोड़ते हुए आप सब्जेक्ट लिखें। सब्जेक्ट कहाँ मिलेगा? सब्जेक्ट प्रश्न में ही, जैसे ही आपको एड्रेस मिल कि मिल गया कि किसको पत्र लिखा जा रहा है, तो उसके बाद ही विषय दिया होता है the corrupt practices, तो हमने ये डाल दिया। फिर एक लाइन छोड़ते हुए हम लिखेंगे संबोधन। अब संबोधन हमारा क्या है? सर। सर लिखने के उपरांत नई लाइन से पैराग्राफ को स्टार्ट करें। This is to bring to your kind notice that our society is suffering from a serious problem of corruption. भ्रष्टाचार की समस्या से हमारा समाज पीड़ित है। तो पहली लाइन जो है कंप्लेंट लेटर में, इसको याद कर लें। This is to bring to your kind notice that, यहाँ तक। और क्वेश्चन से ही आपको ये सब जो सब्जेक्ट है वो बना के लिखना होगा। तो यही आसान तरीका है। तो फिर आगे आप एक दो लाइन अपनी तरफ से बढ़ा सकते हैं, जैसे करप्शन पे चल रहा है, there are corrupt practices used in certain government offices, ये हमने प्रश्न से ही इसको ले लिया इन सेंटेंस को। फिर due to them the basic foundation of society is harassed, तो हैरेसमेंट होता है, शोषण होता है। This is because of lack of accountability. और क्यों है ये? ये जिम्मेदारी की कमी की वजह से ये सब हो रहा है। तो फिर आप लास्ट में अपनी बात को समाप्त करते हुए लिख सकते हैं, कोई भी कंप्लेंट लेटर हो सभी में, therefore I request you kindly to look into the matter, आप मामले की जांच पड़ताल करें एज सुन एज पॉसिबल, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी, एंड टेक फर्दर एक्शन, और इसमें अपना, अ, कदम बढ़ाएं, अर्थात अपना आगे फैसला लें। और लास्ट में आप डालते हैं सिंसियरली योर्स, आपका जो भी है, और एक्स वाई जेड करके ही छोड़ देना है। इस प्रकार से ही आप कंप्लेंट लेटर को लिखना जारी रखें।